Chapter six class twelfth exercise MISCELLANEOUS का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है। न्यू बुक के अकॉर्डिंग क्वेश्चन क्या बोला है? Show that the altitude of the right circular cone of maximum volume that can be inscribed in a sphere of radius r is 4r by 3. Question ये बोला है, एक स्फीयर है, ये स्फीयर है, राइट सर्कुलर कोन बनाना है। चलो बच्चों कोन बना लेते हैं। ये कोन हो गया हमारा, इसमें कोन ऐसा कुछ बना। अब बोला है हमें प्रूव करना है इसका ऑल्टीट्यूड क्या होगा। ऑल्टीट्यूड यहाँ से यहाँ तक होगा, ये वाली ऑल्टीट्यूड बोली जाएगी यहाँ से यहाँ तक को। Altitude of right circular cone of the maximum volume, volume क्या करना है, वॉल्यूम को करना है मैक्सिमाइज। यहाँ से पढ़ के क्या लग रहा है कि किसको हमें मैक्सिमाइज करना है, तो वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करना है। That can be inscribed in the radius sphere of radius R. R यानी कि आर दिया है, इट मीन्स ये कांस्टेंट है, और इसको प्रूफ करना है, शो करना है इतना होगा, जो वॉल्यूम होगा ना इसकी मैक्सिमम वॉल्यूम होगी वो फोर आर बाई थ्री होगी, ये प्रूफ करना है। सॉरी, जो ऑल्टीट्यूड होगा वो फोर आर बाई थ्री होगा, ये हाइट, ये height four R by three होगी। अब दिया क्या है, आर दिया है स्फीयर का, तो यहाँ पे देखो ये सेंटर हो गया स्फीयर का, ये आर होगा, ये वाली लेंथ आर होगी, ये वाली लेंथ भी आर ही होगी, या ये वाली लेंथ बोल सकते हो आर होगी। इतना क्लियर है बच्चों, ये आर है, ये आर है, ठीक है। अब इसको हम मान लेते हैं capital R, be radius of, of circle of cone, circle of base of cone, ये आर है, कैपिटल आर हमने लिख दिया। अब देखो स्मॉल आर दिया हुआ था, अब हमें क्या करना है, वॉल्यूम को मैक्सिमाइज करना है। Volume of cone, volume of cone क्या होता है, one by three pi R square, और ये हो गया एच। एच कितना है बच्चों, देखो एच यहाँ से लेके यहाँ तक है, ये पूरा एच होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक को हम एच मानेंगे, ठीक है। H be the altitude of cone, ये क्या है, ऑल्टीट्यूड ऑफ कोन, ठीक है। अब बच्चों देखो क्या करते हैं इसमें, हम इसमें करेंगे क्या, यहाँ पे दो वेरिएबल है, इसको सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करेंगे। तो सिंगल वेरिएबल में कन्वर्ट करने के लिए हमें क्या करना होता है, एक रिलेशन ढूंढनी होती है आर और एच में। आर और एच में एक रिलेशन कैसे ढूंढेंगे, ध्यान से देखो। ये, ये पूरी लेंथ एच है, ठीक है, इस वाले लेंथ को निकाल सकते हैं। इस वाले लेंथ को हम यहाँ पर पाइथागोरस यूज करके, पाइथागोरस यूज करके ये निकाल सकते हैं ना। ये आर स्मॉल are जो है हाइपोटेन्यूज है, ये साइड है, तो ये हो गया capt small r minus capital R square और अंडर रूट। ठीक है बच्चों, ये समझ में आया? ये हमारा ये वाली लेंथ हो गई। सो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, this r plus this length, r plus under root r square plus r square. अब हमें क्या करना है, यहाँ से देखो आर और एच में एक रिलेशन आ गया ना, आर और एच में रिलेशन आ गया। स्मॉल are यहाँ पे कांस्टेंट है क्योंकि वो दिया हुआ है, ये दिया हुआ है तो कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। अब क्या करते हैं, इसको उठा के इधर करते हैं, R square plus R square, squaring both side करते हैं। एक्चुअली हम आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल रहे हैं यहाँ पे, एच की वैल्यू को पुट नहीं कर रहे हैं क्योंकि रूट के अंदर में है, रूट खलाना है हमने, तो R square plus R square हो गया। ठीक है बच्चों, अब ये हो गया A square plus B square minus two A B equals to R square plus R square. इतना ठीक है बच्चों। अब देखो अब क्या हो रहा है, यहाँ से R square R square cancel out हो गया, हमें इसकी वैल्यू निकालनी है जो कि हो गया H square minus two H R small r that is R square. अब यहाँ पे हमें ये वैल्यू पुट करनी है, ये हो गया volume one by three pi R square कितना हो गया, H square minus two H R into H. अब यहाँ पे सिंगल वेरिएबल होगा, इस एच की एंट्री इसमें अंदर कराएंगे, H cube minus two H square R, ये वॉल्यूम हो गया। अब क्या करेंगे, एक बार इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, D V upon D H, ये पाई बाई थ्री, इसको जब डिफ्रेंशिएट करोगे थ्री एच स्क्वायर हो गया माइनस एच के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं हम लोग क्योंकि वेरिएबल एच ही है, आर इज ए कांस्टेंट, तो ये हो गया four H, four H R, इसको इक्वल जीरो करेंगे, यहाँ से क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे, three H square equals to हो जाएगा फोर एच आर, यहाँ से एच एच कैंसिल हो गया, so three H equals to four R हो गया, एच की वैल्यू होगी फोर आर बाई थ्री।
एच की वैल्यू कितनी आ गई? फोर आर बाई थ्री। यहाँ से एच एच कट गया था, थ्री एच इक्वल्स टू ये स्टेप से आ गया ये एच की वैल्यू होगी फोर आर बाई थ्री। यही हमें प्रूफ करना था, बट हमें इस पर बताना था कि मैक्सिमम वैल्यू हो, ये वॉल्यूम की वैल्यू मैक्सिमम है, तो उसके लिए हम डबल डेरिवेटिव टेस्ट करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे D two V upon D H square निकालेंगे। इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे, pi by three, this is six H minus four R. ठीक है, अब देखना है क्या ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर ये नेगेटिव हो गया तो वॉल्यूम क्या होगा, मैक्सिमम होगा। अगर ये पॉजिटिव हो गया तो मिनिमम हो जाएगा। एच की वैल्यू हम यहाँ पुट करते हैं, pi by three six four R by three minus four R two, ये हो जाएगा pi by three eight R minus four R, that is four R, four R pi by three हो गया, जो कि पॉजिटिव नंबर है, ये पॉजिटिव हो गया। सो हम बोल सकते हैं, सो बोल सकते हैं कि V has maximum value, V has maximum value at H equals to four R by three. ठीक है बच्चों, यही प्रूव करना था। ऑल्टीट्यूड कितना आ गया, फोर आर बाई थ्री।